तो जैसा कि लाश्ट वीडियो में हम लोगों ने कवर गया था कि हार्डिस की पार्टिशनिक प्राइब करेंगे हार्डिक्स को बनाएंगे कैसे एक्सेंड कैसे करेंगे स्रिंग कैसे करेंगे तो आई होप कि आपको पिछला वीडियो समझ में आया होगा अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज हम मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप मैं आपके लिए एक स्पेसिफिक वीडियो बना दूँगा हार्डिक को कैसे क्रियेट करेंगे इन सारी चीजों को हम लोग इसमें देखेंगे अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो बिल्कुल और चलिए शुरू करते हैं तो डिस्क मैनेजमें डिस्क को मैनेज करने के लिए आपको डिस्क मैनेजमेंट पोर्टल पर जाना होगा डिस्क मैनेजमेंट पोर्टल पर कैसे जाए जाता है वह अल्लेडी हम लोग उने डिसकस कर रखा है तो यहां पर मैं डिस्क पीसी पर राइट क्लिक कर रहा हूं र को परफ़र्म कर सकते हैं को did easy management open ऑगा खानेगे बाद मैं चलुआ करेंगे भी दिस्कीकड करें ग्रह। यहां पर हमारा यहीं क्लिक करते हो तो इस ही ड्राइब के अंदर हम लोगं वर्च्वल क्रियेट करेंगे tö yada तो उसे create करने के लिए action option पर click करना है & create VHD पर click करना है जैसे आप create VHD पर click करोगे यहाँ पर location पूछेगा कि आप कहा पर वह वर्ट्राइब करना चाहते हो browse करके आपको location दे देना है जहां पर आप जाते हो मैं 10 PC के अंदर चला जाता हूं और दीस PC के अंदर जाकर मुझे चूज कर लेना है वो location जैसा कि मैं यहाँ पे F drive के अंदर जाके एक folder create कर देता हूँ Tech Tunnel के नाम से और यह Tech Tunnel के नाम से folder create हो जाने के बाद मैं save option पे click करता हूँ Tech Tunnel.vhd and save जैसे ही आप save करोगे दूसरा option आपको देखने को मिलेगा कि इसके size को जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो MBGB और TV में आप size create कर सकते हो यहाँ पे मैं 2GB का virtual hard disk create कर रहा हूँ और यहाँ पे आप selection कर देना है सपोर्ट कर देता है और एक है VHDX जो की सपोर्ट करता है larger than 2 TV और maximum 64 TV तक यह सपोर्ट कर सकता है Windows 8 और Windows Server 2 के 12 में यह not supported है जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है उसके बाद आप देख सकते हो नीचे है आपका virtual hard disk type तो virtual hard disk type में दो type है एक fix size और दूसरा dynamic expanding fix size का है the virtual hard disk file is allocated to its maximum size when the virtual hard disk is created and dynamic जैसा कि आप देख सकते हो virtual hard disk file grow to its maximum size as data is written to the virtual hard disk तो इन दोनों में different fix size में आपकी size fix हो जाती है और dynamic में size fix नहीं रहती है okay करना है VHD पे मैं selection करके okay कर दिया और यहाँ पे यह आप देख सकते हो कि processing ले रहा है virtual hard disk को create करने का create होने देते हैं इसे okay तो यहाँ पे आप देख सकते हो यह 2 GB का हमारा virtual hard disk create हो गया disk 1 पहला disk 0 दिख रहाता है दूसरा disk 1 मैं एक और create कर लेता हूँ action के अंदर create VHD browse के अंदर फिर से मैं एक location दे देना है कि किस locations पे आप चाहते हो virtual hard disk को create करना 10 PC के अंदर आखे मैं F के अंदर एक और VHD create कर लेता हूँ एक folder create कर लेता हूँ tech tunnel two के नाम से यहाँ पर create कर लेता हूँ shape and यहाँ पर आपको size लिख दिना है कि कितने size का 3 GB का मैं यहाँ पर create कर देता हूँ okay और जैसा कि यहां पर यह भी processing ले रहा है create होने में हो चुका है यहां पर तो यहां पर देख सकते हो हमारे दो virtual hardX create हो चुके disk 1, disk 2 अब इसे हमें on करना है disk 1 और disk 2 को ताकि हम इसको use कर पाए तो यहां पर यह हमारा cd-rom का है अब मैं इसे disk 1 पर राइट क्लिक करना है यहां पर option आएगा इनस्लाइज डिस्क पर क्लिक करना है यहां पर दोनों डिस्क आपको select कर लेने या पर जितने multiple रहेंगे select करके और यहां पर नेक्स्ट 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 एंड फिनिस्ट आप इसमें चाओ तो size भी manage कर सकते हो जो कि already हम लोग ने पिछे के वीडियो में create कर रखा है manage समझ रखा है अब इसे close कर लेते हैं close करके जाकर देख लेते दिस्ट पीसी के अंदर कि हमारे दोनों drive बना हुआ है कि ने तो इस पीसी open करते हैं ओके तो इस पीसी open हो जाने के बाद यहां पर आप देख सकते हो हमारे दोनों drive बन चुके हैं जो कि एक जी आई है और एक हमारे जी है आई जी आपका दो जीबी के आसपास का है इसके अंदर आप अपना डेटा वाइगरा भी रख सकते हो और आई आपका तीन जीबी के आसपास का है जैसा कि मैंने virtual hard disk को create करते टाइम दिया था इसके अंदर मैं कुछ data को रख देता हूं ताकि आप देख सको कि मैं यह वर्चौल हार्डिक्स प्रॉपर वर्क कर रहा है बैक चले जाते हैं अब यहां पे नेक्स्टम लोग देखते हैं कि यह जो लोकेशन हमने दिया था एप द्राइब के अंदर दे सकते हूं यह हमारे दो वर्चौल हार्डिक्स क्रियेट है अगर मैं इसे डिलीट करना चाहूं यहां से तो यह यहां से डिलीट नहीं होगा क्योंकि यह अभी प्रोसेसिंग में मतलब कि इसका ड्राइब यहां पर बन रखा है दप्रोसेस कांट एक्सेस दफाइल और जी दोनों हमारे ड्राइब पड़े हुए प्रॉपर काम कर रहे हैं इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है अगर मैं इस एप ड्राइब के अंदर आखे मैं इसे राइट क्लिक करके डिलीट करने की कोशिस कर रहा हूं यहां पर सो आपको more options पर आके मैं यहां पर delete करता हूं तो यह यहां से delete भी नहीं होगा अगर आप virtual hard disk को delete करना चाहते हो तो delete करने के लिए आपको सबसे पहले hard disk को क्या करना होगा अनattached करना होगा या offline करना होगा तो मैं फिर से disk management open कर लेता हूं इसे close करता हूं और मैं चला जाता हूं डिस्क management फिर से option डिस्क management के option पर वहां से आपको पहले जो वर्च्वार्टिक्स आपने create कर रखा है उसे हटाना होगा तो disk management मैंने open कर लिया यहां पर और यहां पर यह हमारे प्रेश कर दूँगा और यहां से hard x हट चुका है अब अगर आप उस folder को जागर delete करना चाहो तो delete कर सकते हूं मैं 10 PC के अंदर आगया हूं और 10 PC के अंदर आने के बाद F के अंदर फिर से चला जाता हूं अब मैं दिखा दे रहा हूं कि यह पहला वाला जो कि मैंने वहां से de-attach किया था right click करके show more option और यहां पर मैं इसे delete कर देता हूं yes and यह यहां से अब delete हो चुका है लेकिन वही काम अगर मैं दूसरे पर करने जाओ right click करता हूं show more option और इसे अगर मैं delete करता हूं तो यह नहीं होगा क्योंकि यह अभी मैंने वहां से de-attach नहीं किया हुगा है तो जब भी आपको virtual hardix हटाना होगा तो यह कंपल सरी है कि आपको वहां से de-attach करना होगा तभी यह folder यहां से delete हो पाएगा तो next हम लोग देखते हैं कि पूल create कैसे करेंगे hardix के पूल को कैसे हम लोग create करेंगे तो hardix का पूल सबसे पहले होता क्या है कई अलग-अलग hardix को physically अलग-अलग hardix को combine करके एक space बनाना कहलाता है क्रियेट पूल या फिर hardix का पूल क्रियेट करना मतलब कि दो या दो से अधिक अगर हमारे पास hardix है उनको अगर हम लोग combine कर रहे हैं एक साथ जैसे 10-10 GB के 2 hardix है तो उन्हें हमने combine कर दिया और वो टोटल हो गया आपका 20 GB का तो इस प्रैक्टिकल के अंदर आप ध्यान रखना कि आपके पास आपके मसीन के अंदर कम से कम 2 hardix लगे होने चाहिए तब ही आप इस प्रैक्टिकल को perform कर पाओगे अधरवाइज आप इस प्रैक्टिकल को perform नहीं कर सकते तो यह इसी का प्रैक्टिकल है चलो देखते हैं कि हमारे मसीन के अंदर कितने hardix लगे हुए हैं तो 10 PC पर राइट क्लिक करके manage के अंदर चले जाते हैं और यहां पर हम चेक कर लेते कि हमारे machine के अंदर कितने hardix लगे इंसर्ट करा देता हूं ताकि इस प्रैक्टिकल को perform करा सको हूं ओके तो हमारे machine के अंदर hardix लग चुके हैं अब मैं यहां पर फिर से 10 PC के अंदर जाकर दिखा देता हूं कि हमारे machine के अंदर कितने hardix आ चुके हैं पहले मैं refresh थोड़ा सा कर लेता हूं ताकि हमारा system proper on हो सक है एनड फिर से मैं डिस्क मेनेज़िमेंट पे जाकर दिखाता हूं दिस्क PC राइट क्लिक मैनेज कर करनें के ऑद केगाania camera गहां पर दिखेगां डिक सकते हो मैंने दो फिसन आठैच कर आया हूँए और दोनों को हमें on कर देना है OK करके तो यहां पे दोनों harddix, physical harddix हमारे machine के अंदर आ चुके हैं, तो total हमारे machine के अंदर 3 harddix हो चुके हैं, disk is 0 अलड़ी था, 1 and 2, और इसे मैं close करता हूँ, अब आपको चले जाना है next create pool के option पे, तो create pool के options में जाने के लिए आपको search box पे click करना है, search box पे click करते ही, यहां पे आप option आपको देखने हैं, storage setting के अंदर, storage setting के अंदर आने के बाद आपको चले जाना है, advance storage setting, जो की नीचे के options में आपको देखने को मिलेगा, advance storage setting को expand करना है, और यहां पे आपको option मिलेगा, storage space, storage space पे click करना है, जैसे आप storage space पे click करोगे, यहां पे आपको option है, create storage pool and storage space, यहां प आपको पूल का नाम दे देना है जैसा कि नाम मैं दे देता हूँ अपना टेक टरनल के नाम से स्टोरेज न्यू स्टोरेज पूल का नाम आपको यहां पर क्रियेट करना है यहां पर देख सकते हो दोनों आपको हार्डिक्स दीख रहे हैं तो आप अब लेवल डिस्क कितने ए 20GB के आसपास का आप बना सकते हो और इसे मैं कर देता हूं सिंपल वॉल्लिम से और बाकी वालूम क्या होते हुआ हम लोग आगे वीडियो में देखेंगे और यहां पर मैं कर देता हूं आपको लेवल देना है कि कौन सा आप ड्राइब सो कराना चाहते हो तो मैं फिर से वही टेक्टरनल करके सो कराना चाहता हूं मतलब कि ड्राइब का जो नेम है वो टेक्टरनल एंड फॉर्मेट पर क्लिक करना है और यह देख सकते हो 24GB का ड्राइब आपको यूज करने के लिए ई ile जो कितने हैं आपके ड्राइब से अandırटों इस्थरी यूज करने के लिए ड्राइब यहां पर देख सकते हो 23 ट्यांटी भी आपको यूज करने के लिए मिल गया तो यह था पूल कृेट करना किसी भी हायस का कि आप दो यादो से अधिक हार्टर को कमबाइन करके एक पूल बना सकते हो ताकि आप सारी चीजों को यूज कर सको आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको फिर भी अभी भी कोई डाउट है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो कोई भी सजेशन है तो आप दे सकते हो प् यू